एक छोटी स्माइल और स्ट्रॉन्ग बिल पावर के साथ aryashaala में आपका स्वागत है। दोस्तों, Current Affairs की सीरीज में हम लोग नवंबर महीने के पार्ट थर्ड में 16 से 22 नवंबर 2023 तक के Current Affairs के सभी क्वेश्चंस का सॉल्यूशन देखेंगे। दोस्तों, रियल टाइम में डिटेल्स Current Affairs की जानकारी के लिए आप मेरे साथ टेलीग्राम पर एट द रेट aryashaala में जुड़े रह सकते हैं। और दोस्तों, आपको पता है प्रत्येक क्वेश्चन के साथ बहुत सारे एडिशनल इन्फॉर्मेशन की भी प्राप्ति होती है, तो बहुत गौर के साथ स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन है, बैंकॉक स्थित थाईलैंड में आयोजित एशियाई तीरंदाजी चैंपियनशिप में किसने शीर्ष स्थान प्राप्त किया है? तो इसमें शीर्ष स्थान प्राप्त किया गया है थाईलैंड की, सॉरी दक्षिण कोरिया के द्वारा। दक्षिण कोरिया के द्वारा पहला स्थान प्राप्त किया गया। इसने कुल 11 मेडल जीते हैं। दूसरा स्थान भारत के द्वारा प्राप्त किया गया है और इसने कुल 7 मेडल जीते हैं। और तीसरा स्थान जो प्राप्त किया गया है कजाकिस्तान के द्वारा प्राप्त किया गया और इसने कुल 3 मेडल जीते थे। और इसका आयोजन बताया गया है कि बैंकॉक के, थाईलैंड के बैंकॉक में किया गया है। Next, A P E C ministerial meeting 2023 का आयोजन हाल में कहाँ किया गया? तो इसका आयोजन अमेरिका के कैलिफोर्निया में की गई है। इसके साथ याद रखना है, हाल ही में एशियन रक्षा मंत्रियों की बैठक का आयोजन किया गया था और उसका आयोजन जो किया गया है वो जकार्ता में किया गया था। और रियाद में हाल ही में इस्लामिक अरब शिखर सम्मेलन का आयोजन किया गया है। नेक्स्ट, आईसीसी ने हाल में किन्हें हॉल ऑफ फेम में शामिल किया है? तो इसका उपरोक्त सभी हो जाएगा। डायना एडुल्जी ये ऑस्ट्रेलिया की महिला क्रिकेटर है। वीरेंद्र सहवाग और श्रीलंका के अरविंद डिसिल्वा को शामिल किया गया है। नेक्स्ट, भारत और किस देश के बीच आयोजित होने वाली द्विपक्षीय सैन्य अभ्यास मित्र शक्ति 2023 का आयोजन पुणे के औंध में किया गया? तो मित्र शक्ति इसका आयोजन भारत और श्रीलंका के बीच की जाती है और इसका आयोजन इस बार पुणे के औंध में की गई है। इसके साथ याद रखना है कि हाल ही में ब्रिटेन में कैम्ब्रियन पेट्रोल का आयोजन किया गया था और इसमें भारत की तरफ से गोरखा रेजिमेंट ने भाग लिया था और उसने उसमें शीर्ष स्थान प्राप्त किया है। भारत और अमेरिका के बीच में हाल ही में युद्ध अभ्यास और वज्र प्रहार नामक सैन्य अभ्यास का आयोजन किया गया था और वज्र प्रहार का आयोजन जो किया गया है वो मेघालय के उमरोई में किया गया है। तो उमरोई का नाम याद रखना है, उमरोई जो है वो मेघालय में है और यहाँ पर बहुत अलग-अलग तरह के सैन्य अभ्यास का आयोजन किया जाता है। और भारत और बांग्लादेश के बीच संप्रीति एक्सरसाइज का आयोजन की जाती है। नेक्स्ट, हिडन डिसेबिलिटीज अर्थात छिपी विकलांगता वाले लोगों की पहचान और उनकी सहायता के लिए किस हवाई अड्डे ने सनफ्लावर पहल शुरू की, जिसके तहत सनफ्लावर थीम वाले सामान वहां उपलब्ध कराया जाएगा? तो इसका आयोजन किया गया है इंदिरा गांधी इंटरनेशनल हवाई अड्डा पर। तो यहाँ पे क्या किया जाएगा कि कुछ ऐसे सामान को रखे जाएंगे जिसमें सनफ्लावर की पहचान दी जाएगी। तो इन सामानों के को जो लोग प्रयोग करेंगे तो इससे यह पता चल जाएगा कि उनमें कुछ छिपी हुई विकलांगता है और उन्हें सहायता की आवश्यकता है। इसके साथ याद रखना है केम्पेगौड़ा अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा। तो हाल ही में ऑन टाइम परफॉर्मेंस इंडेक्स जारी की गई थी और उसमें विश्व में सबसे शीर्ष स्थान प्राप्त किया है केम्पेगौड़ा अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा जो बेंगलुरु में है। डोनी पोलो अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा जो है यह कहाँ है? यह अरुणाचल प्रदेश में है। नेक्स्ट, सामान्य इंटरनेट से लगभग 10 गुना तेज 1.2 गीगाबाइट पर सेकंड वाली गति वाली इंटरनेट को किस देश ने लॉन्च किया है? तो ये लॉन्च किया गया है चीन के द्वारा। Next, voice of global south के दूसरे संस्करण की मेजबानी किसने की? तो इसकी मेजबानी की गई है भारत के द्वारा और इसके पहले संस्करण की भी मेजबानी भारत के द्वारा ही की गई थी जनवरी 2023 में। नेक्स्ट, वैक्लाव हावेल सेंटर द्वारा दिया जाने वाला life time disturbing the peace award किन्हें प्रदान किया गया है? तो यह प्रदान किया गया है सलमान रुश्दी को। तो यह जो है हावेल वेलकैब हावेल सेंटर द्वारा दिया जाता है और यह पहला, पहली बार शुरू किया गया है life time disturbing the peace award और यह दिया गया है सलमान रुश्दी को। इसके साथ कुछ और क्वेश्चन याद रखने हैं, जैसे सलमान रुश्दी, इनकी हाल की एक रचना है विक्ट्री सिटी। नंदिनी दास, इनकी एक रचना है कोर्टिंग इंडिया। चेतना मारू की एक हाल की पुस्तक है वेस्टर्न लेन और अमिताभ घोष, इनकी एक रचना है स्मोक एंड एसेज। नेक्स्ट, भारतीय सेना और बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन द्वारा किस राज्य के मंगना स्थित तीस्ता नदी पर बेली ब्रिज का उद्घाटन किया गया? तो ये सिक्किम में है मंग, मंगना और वहीं पे तीस्ता नदी के ऊपर बेली ब्रिज का उद्घाटन भारतीय सेना, ठीक है, भारतीय सेना और बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा की गई है। यह सिविल कार्यों के लिए की गई है। ये सेना को भी फायदा मिलेगा लेकिन ज़्यादातर इससे सिविल कार्यों को मदद मिलेगा। नेक्स्ट, एक दिवसीय अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट में सबसे ज़्यादा 50 शतक लगाने वाले पहले खिलाड़ी कौन बने? तो ये बन गए हैं विराट कोहली। विराट कोहली अब तक एक दिवसीय क्रिकेट में सबसे ज़्यादा 50 शतक लगा चुके हैं। इससे पहले सचिन तेंदुलकर के नाम था और उन्होंने 49 शतक लगाए थे।
रोहित शर्मा के बारे में याद रखना है, ओडीआई इंटरनेशनल वर्ल्ड कप में सबसे ज़्यादा छक्का लगाने का रिकॉर्ड बना है और सबसे ज़्यादा विकेट लिया गया है मोहम्मद शमी के द्वारा। नेक्स्ट, विवादित वीडियो चैट ऐप को चौदह सालों के बाद बंद कर दिया गया, उसका नाम क्या है? तो उसका नाम है ओमेगल। ओमेगल एक वीडियो चैट ऐप था, उसे हाल ही में बंद कर दिया गया है। नेक्स्ट, मालदीव के राष्ट्रपति मोहम्मद मुइज्जू के शपथ ग्रहण समारोह में किसने भाग लिया? तो मोहम्मद मुइज्जू के शपथ ग्रहण समारोह में हाल ही में किरण रिजिजू ने भाग लिया है। तो यह भी याद रखना है कि हाल ही में मालदीव के नए राष्ट्रपति कौन बने हैं? तो मोहम्मद मुइज्जू बने हैं। नेक्स्ट, चक्रवात मिथिली मिधिली, चक्रवात मिधिली हाल में किस देश के तट से टकराई जो भारत में खासकर पूर्वोत्तर के राज्यों को प्रभावित किया? तो ये हाल ही में बांग्लादेश से टकराई थी। इसके साथ याद रखना है कि यह जो नाम दिया गया, जैसे कि मिधिली, चक्रवात मिधिली का जो नाम दिया गया है, यह नाम दिया गया है ईरान के द्वारा, सॉरी इसका नाम दिया गया है मालदीव के द्वारा, ठीक है। मिधिली का जो नाम दिया गया है यह मालदीव के द्वारा दिया गया है। तो इन दोनों क्वेश्चन को याद रखना है कि कहाँ से टकराई, तो बांग्लादेश से, और इसका नाम दिया गया है मालदीव के द्वारा। इसके साथ हामून चक्रवात, एक हाल ही में हामून चक्रवात आए थे, तो हामून चक्रवात जो है तो यह जो है इसका नाम दिया गया था ईरान के द्वारा, ठीक है। यह भारत में बंग, बंगाल की खाड़ी में आया था। Next, world intellectual property organisation के अनुसार 2022 में किस देश के पेटेंट एप्लीकेशन में इकतीस दशमलव छः प्रतिशत की वृद्धि हुई? साथ ही उस देश ने 2023-24 में रिकॉर्ड इकतालीस हज़ार दस पेटेंट कराए। तो ये कराया गया है अपने देश भारत के द्वारा। तो वर्ल्ड इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी, तो ये पेटेंट का कार्य करती है। तो इनके अनुसार 2022 में भारत में पेटेंट एप्लीकेशन के लिए जो पेटेंट एप्लीकेशन गए थे उसमें इकतीस दशमलव छः प्रतिशत की वृद्धि दर्ज की गई है और 2023-24 में यहाँ पे इकतालीस हज़ार दस, इकतालीस हज़ार दस पेटेंट कराए गए।
नेक्स्ट, टोड की एक नई गेंको प्रजाति की खोज मिजोरम में की गई, उसका नाम क्या है? तो उसका बायोलॉजिकल नेम है ये हो जाएगा सीटोडैक्टाइलस वेरेंजेंटिस, वेरेन वेरेंजेंटेंसिस, ठीक है, ये इसका। तो ये टोड की एक नई गेंको प्रजाति है, इसकी खोज मिजोरम में की गई है। हाल ही में मिजोरम में ही टोड की एक और नई प्रजाति खोजी गई थी और उसका नाम था बुफलोइड्स बुफोइड भोपाती, ठीक है, और ये डम्फा टाइगर रिजर्व में खोजी गई थी, ठीक है, इसको मिजोरम के ही डम्फा टाइगर रिजर्व में खोजी गई थी। इसी तरह से वोफोइड मेघालयन, यह भी एक नई प्रजाति की खोज की गई थी, यह भी टोड की एक प्रजाति है और इसे मेघालय में खोजा गया था। तो इन सब के बारे में याद रखना, ये सब टोड की ही प्रजाति है जो हाल ही में भारत में खोजी गई है। नेक्स्ट, किन्हें मेटा के मेटा इंडिया के उपाध्यक्ष के पद पर नियुक्त किया गया है? तो हाल ही में मेटा इंडिया के उपाध्यक्ष के पद पर नियुक्त किया गया है संध्या देवनाथन को। इन्होंने अजीत मोहन का स्थान प्राप्त किया है। हीरालाल सामरिया, इनके बारे में याद रखना है, इन्होंने हाल ही में भारत के चीफ इंफॉर्मेशन कमिश्नर के पद पर नियुक्त किया गया है। और जेम स्किया, इन्हें हाल ही में आईपीसीसी के अध्यक्ष के पद पर नियुक्त किया गया था। Next, State Bank of India ने किस देश में अपने योनो ग्लोबल ऐप को लॉन्च किया है? इसका उपरोक्त दोनों हो जाएगा, अमेरिका और सिंगापुर में। नेक्स्ट, उच्च न्यायालय ने किस राज्य के स्थानीय लोगों के लिए निजी क्षेत्र में आरक्षण पचहत्तर प्रतिशत के आरक्षण की सीमा को समाप्त करने की घोषणा की है? तो ये हरियाणा में, पंजाब और हरियाणा उच्च न्यायालय जो है उसने यह घोषणा की है कि हरियाणा सरकार जो हाल ही में स्थानीय क्षेत्रों में जो प्राइवेट में जो लोग कार्य करते हैं जिसकी सैलरी करीब तीस हज़ार से कम होती है, तो उसमें स्थानीय लोगों के लिए पचहत्तर प्रतिशत आरक्षण की घोषणा की गई थी, तो उसे उच्च न्यायालय ने रद्द करने की घोषणा की है। अभी वर्तमान में झारखंड और आंध्र प्रदेश में भी इस तरह की योजना चल रही है, तो इन्हें भी बंद किया जाना चाहिए। ऐसा माना जाता है कि इससे सिर्फ स्थानीय लोगों को बढ़ावा मिलेगा और जो पिछड़े वर्ग के राज्य हैं तो उनके वहाँ के लोगों को मदद नहीं मिलेगी। नेक्स्ट, मौजूदा अभय श्रेणी की ए एस डब्ल्यू कॉर्बेट का स्थान लेने के लिए अर्नाला श्रेणी की anti submarine in coastal waters, low intensity marine operation और माइन लाइंग ऑपरेशन से लैस किस जहाज को भारतीय सेना के लिए लॉन्च किया गया? तो इसका नाम है अमीनी। तो क्वेश्चन को समझते हैं।
वर्तमान में एक अभय श्रेणी की जहाज है एस डब्ल्यू कॉर्बेट, तो इसका स्थान लेने के लिए अर्नाला श्रेणी की, ठीक है। तो अमिनी किस श्रेणी की है? तो ये अर्नाला श्रेणी की है। अर्नाला श्रेणी की anti submarine in coastal water, मतलब ये इसका खास, इसकी खासियत है। दूसरी खासियत क्या है? लो इंटेंसिटी मरीन ऑपरेशन और माइन लाइन ऑपरेशन, इससे लैस ये जहाज है। इसे हाल ही में भारतीय सेना के लिए लॉन्च किया गया है। इसके साथ याद रखना है इम्फाल के बारे में। इम्फाल जो है यह एक स्टील्थ गाइडेड मिसाइल डिस्ट्रॉयर है, इसे हाल में लॉन्च किया गया है। Stealth guided missile destroyer. Mahendragiri और विंध्यगिरी यह वारशिप है, इसे भी हाल ही में लॉन्च किया गया था। Next, world athletes of the year के फाइनल लिस्ट में किन्हें स्थान प्राप्त हुआ है? तो इसमें उपरोक्त सभी है। एक्चुअली क्या होता है कि world athletes of the year के फाइनल लिस्ट में पांच लोगों को स्थान दिया जाता है और इसमें इन पांचों को स्थान दिया गया है। तो इसमें भारत की तरफ से नीरज चोपड़ा को स्थान दिया गया है। तो कौन कौन है? नीरज चोपड़ा है, रियान क्राउजर है, Mondo Duplantis, Kelvin Kiptum, Noah Lyles, ये पांच लोग हैं। नेक्स्ट, अल सल्वाडोर में आयोजित मिस यूनिवर्स 2023 का खिताब किसने जीता? तो ये जीता गया है सेनिस पैलासियो के द्वारा। सेनिस पैलासियो ये निकारागुआ की है, तो यह भी पूछा जा सकता है किस देश की है, तो ये निकारागुआ की है। इसका आयोजन यानी कि मिस यूनिवर्स 2023 का आयोजन कहाँ किया गया था? तो ये अल सल्वाडोर में किया गया है। इसमें भारत की तरफ से श्वेता शारदा ने भाग लिया था और ये टॉप ट्वेंटी तक पहुंच पाई थी। इसमें फर्स्ट रनर अप रही हैं एंटोनिया पार्सिल्ड, सेकेंड रनर अप रही हैं Moriah Wilson. Next, Reserve Bank of India के पूर्व गवर्नर जिनका हाल में निधन हो गया, उनका नाम है S Venkataraman. M S Swaminathan ये एक कृषि वैज्ञानिक थे और एम एस गिल ये पूर्व इलेक्शन कमिश्नर ऑफ इंडिया थे, इनका भी हाल में निधन हो गया। बी एन गोस्वामी, इनके बारे में भी याद रखना है, ये एक इतिहासकार हैं, इनका भी हाल ही में निधन हो गया है बी एन गोस्वामी का। नेक्स्ट, पर्यटन मंत्रालय के अंतर्राष्ट्रीय पर्यटन मार्ट के ग्यारहवें संस्करण की मेजबानी कौन करेगा? तो ये करेगा मेघालय। नेक्स्ट, आईसीसी विश्व कप 2023 के लिए प्लेयर ऑफ द टूर्नामेंट किन्हें चुना गया? तो ये चुना गया है विराट कोहली को।
नेक्स्ट, हाल की एक रिपोर्ट के अनुसार सबसे ज़्यादा महिला नेतृत्व वाली स्टार्टअप की संख्या में किसने शीर्ष स्थान प्राप्त किया है? तो इसमें बेंगलुरु शीर्ष स्थान प्राप्त किया है, दूसरे स्थान पर मुंबई, तीसरे स्थान पर दिल्ली है। नेक्स्ट, ओपन एआई के अंतरिम सीईओ के पद पर किन्हीं किन्हें नियुक्त किया गया है? तो ये मीरा मुराती, ठीक है, यहाँ पे मूर्ति नहीं होगी, मीरा मुराती को नियुक्त किया गया है ओपन एआई के अंतरिम सीईओ। चलिए क्या है, सैम अल्टमैन, ये ओपन एआई के सीईओ थे, तो इन्हें यहाँ से निकाल दिया गया और उसके बाद भारतीय मूल के मीरा मुराती को इसका अंतरिम सीईओ नियुक्त किया गया है। संध्या देवनाथन, इन्हें हाल ही में मेटा इंडिया के उपाध्यक्ष के पद पर नियुक्त किया गया है। नेक्स्ट, जेवियर माइली किस देश के नए राष्ट्रपति बने हैं? तो ये बने हैं अर्जेंटीना के नए राष्ट्रपति बने हैं जेवियर माइली। मालदीव के नए राष्ट्रपति बने हैं मोहम्मद मुइजू। सिंगापुर के नए राष्ट्रपति बने हैं थर्मन शनमुगरत्नम, इनका नाम याद रखें थर्मन शनमुगरत्नम, ये भारतीय मूल के हैं। और न्यूजीलैंड के प्रधानमंत्री हाल ही में बने हैं Christopher Luxon. Next, ATP final का रिकॉर्ड सातवां खिताब किसने जीता? तो ये जीता गया नोवाक जोकोविच के द्वारा। Next, Netflix stand up comedy show Vir Das landing के लिए कॉमेडी के लिए इंटरनेशनल एमी अवार्ड जीतने वाले पहले भारतीय कौन बने? तो ये बन गए हैं वीरदास, ठीक है, वीरदास। तो याद रखना है इंटरनेशनल अमेड इंटरनेशनल एमी अवार्ड में कॉमेडी के लिए यह अवार्ड पाने वाले पहले व्यक्ति बने हैं वीरदास। ऐसे इसी वर्ष एकता कपूर को भी इंटरनेशनल एमी अवार्ड से सम्मानित किया गया है और इन्हें डायरेक्टरेट के लिए यह सम्मान दिया गया है। और वीरदास को जो यह सम्मान दिया गया है तो ब्रिटेन की एक सीरीज है डेरी गर्ल्स, तो उसके साथ यह सम्मान दिया गया है। कॉमेडी के लिए जो शीर्ष सम्मान दिया गया है एमी अवार्ड, तो ये डेरी गर्ल्स और वीरदास लैंडिंग को दोनों को दिया गया है। सुरेश वाडकर के बारे में याद रखना है, हाल ही में सुरेश वाडकर को लता मंगेशकर पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। नेक्स्ट, इस्लामिक प्रमाणन हलाल ब्रांडिंग को किस राज्य ने प्रतिबंधित किया है? तो ये उत्तर प्रदेश के दो, दो, उत्तर प्रदेश को उत्तर प्रदेश ने हलाल ब्रांडिंग को प्रतिबंधित कर दिया गया है।
नेक्स्ट, चीन ने चीन म्यांमार आर्थिक गलियारे को कहाँ तक बढ़ाने की घोषणा की है? तो ये श्रीलंका तक बढ़ाने की घोषणा की गई है। नेक्स्ट, गोवा में आयोजित चौवनवें international film festival of India में किन्हें स्पेशल रिकॉग्निशन फॉर भारतीय सिनेमा पुरस्कार से सम्मानित किया गया? तो यह पुरस्कार दिया गया है माधुरी दीक्षित को, स्पेशल रिकॉग्निशन फॉर भारतीय सिनेमा सम्मान जो दिया गया है माधुरी दीक्षित को दिया गया है I F F I, जिसका आयोजन गोवा में की की गई है और इसका चौवनवा संस्करण था। International film festival of India के इंटरनेशनल जूरी में शेखर कपूर को शामिल किया गया था, तो इन्हें भी याद रखना है। I F F I के इंटरनेशनल जूरी कमेटी में शेखर कपूर को शामिल किया गया था। माइकल डगलस, इनके बारे में याद रखना है। हाल ही में इन्हें Satyajit Ray life time achievement पुरस्कार से सम्मानित किया गया था। और वहीदा रहमान, इन्हें 2021 के लिए दादा साहब फाल्के पुरस्कार हाल ही में दिया गया है 2021 के लिए। नेक्स्ट, इंडिया पोस्ट ने बेहतर सेवाओं के लिए हाल में किसके साथ समझौता किया है? तो इसने समझौता किया गया है ब्लू डार्ट के साथ। नेक्स्ट, भारत का पहला एआई सुपर क्लाउड किसने लॉन्च किया? तो यह लॉन्च किया गया है निब क्लाउड के द्वारा। ठीक है, निब क्लाउड के द्वारा भारत का पहला एआई सुपर क्लाउड लॉन्च किया गया है। इसके साथ यह सेट समाप्त होता है। उम्मीद है यह सेट आपके लिए उपयोगी होगा। कोशिश करें दो तीन बार करके इस सेट को सुने ताकि अधिक से अधिक जानकारी आपको मिल सके। Thank you.